Welcome once again to my YouTube channel EduLover. इस particular video में हम लोग मैथ्स बेसिक के क्वेश्चन नंबर 31 के बारे में देखने जा रहे हैं। इससे पहले क्वेश्चन नंबर 30 तक मैंने हर एक क्वेश्चंस को एक प्लेलिस्ट के फॉर्म में अपलोड कर रखा है, तो जाइए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पे और वहां से जाकर आप हर एक क्वेश्चंस को बहुत ईजी वे में समझ सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 30 के बारे में बात करते हैं, सॉरी 31 के बारे में बात करते हैं। 31 है metallic sphere of radius 6 centimetre, 8 centimetre and 10 centimetre respectively. एक metallic sphere है, है ना, तीन metallic sphere है, एक जिसका रेडियस 6 सेंटीमीटर है, दूसरा 8 सेंटीमीटर है, तीसरा 10 सेंटीमीटर है। बहुत अच्छी बात है। Are melted to form a solid sphere, और दोनों को मेल्ट किया जाता है, तीनों को मेल्ट किया जाता है और एक बड़ा सा स्फीयर बनाया जाता है। लाइक इस टाइप से समझना चाहता है, एक छोटू सा है, एक छोटू सा है, छोटू सा है। इसका रेडियाई 6 सेंटीमीटर, इसका 8 सेंटीमीटर और इसका 10 सेंटीमीटर, और तीनों को पिघलाया जाता है, है ना, तीनों को पिघला कर एक बड़ा सा बनाया जाता है, बड़ा सा स्फीयर बनाया जाता है, है ना। तो हमें क्या बोलना, find the radius of the resulting sphere. तो इसका हमें रेडियस फाइंड करना है, इसका हमें रेडियस फाइंड करना है। अब आप लोग को थोड़ा समझना चाहिए, इसको मेल्ट किया जाता है, इसका वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम, है ना। जब इस तीनों को मेल्ट कराया जाएगा और एक बड़ा सा बनाया जाएगा तो क्या इन लोगों का वॉल्यूम चेंज होगा? वॉल्यूम चेंज होगा? नहीं चेंज होगा। यानी वॉल्यूम एक ऐसा क्वांटिटी है जिसको मेल्ट करके कुछ भी बनाया जाए वहां चेंजेस नहीं होता है वॉल्यूम में, है ना। यानी तीनों को अगर हम लोग कंबाइन करते हैं, मेल्ट करते हैं, एक बड़ा सा स्फीयर इस टाइप से बनाते हैं, तो इन तीनों का वॉल्यूम इसके वॉल्यूम के इक्वल होगा और यहीं से हमारा मिलेगा सॉल्यूशन। आइए सॉल्यूशन करते हैं इसका। I hope कि आप लोगों को फिगर क्लियरली समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं क्या है। गिवन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड में लिख रहा हूँ इसको, स्फीयर को, तो हम लोग लिखेंगे गिवन। गिवन में क्या लिखेंगे, radius of first sphere, radius of first sphere कितना दिया हुआ है, कितना हुआ दिया फर्स्ट स्फीयर का रेडियस, that is 6 centimetre. इसको हम लोग बोल रहे हैं आर वन, ज़्यादा सही रहेगा आर वन, और ये कितना है 6 सेंटीमीटर। मैं इसको अभी रफ कर दे रहा हूँ, है ना। ये समझ गए ना यार, फिगर तो समझ गए क्या हो रहा है। फिर उसी टाइप से रेडियस ऑफ सेकेंड स्फीयर, कहीं भी लगे वीडियो स्लो हो रहा है तो आप उसको टू के में, वन पॉइंट फाइव के में देख सकते हो, ज़्यादा इजी रहेगा आप लोगों के लिए। 8 सेंटीमीटर और radius of third sphere, जिसको हम लोग बोलेंगे आर थ्री, और ये कितना है, दैट इज 10 सेंटीमीटर। बहुत अच्छा। अब हम लोग लेट कर रहे हैं, एक जो बड़ा सा स्फीयर इधर बना था, याद है, बड़ा सा स्फीयर बना था तीनों को मेल्ट करने के बाद। Let the radius, let the radius of resulting sphere equals to R, और हमने लेट कर लिया जो रिजल्टिंग स्फीयर आएगा उसका रेडियस आर होगा, कैपिटल आर होगा, और यही कैपिटल आर हमें फाइंड करना है। क्या मैं ऊपर करूं? समझ गए हो क्वेश्चन, समझ गए हो? बहुत अच्छी बात है। चलिए मैं ऊपर करता हूं इसको। बहुत अच्छा। अब हम ये लिख सकते हैं, नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम लोग लिख सकते हैं क्या, volume of, volume of first sphere plus volume of second sphere plus volume of third sphere. तो मैं उसको डायरेक्ट ऐसा ही लिख रहा हूँ, volume of first sphere plus second sphere plus third sphere, है ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड जिसका रेडियस हमें दिया हुआ है। ये जो होगा volume of first second third होगा वो किसके इक्वल होगा, volume of resulting solution, sorry volume of resulting sphere. बोलो होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, होगा ना। यानी volume of first sphere plus volume of second sphere plus volume of third sphere, ये किसके इक्वल होगा, वॉल्यूम ऑफ रिजल्टिंग स्फीयर के। आइए वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट स्फीयर क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, four by three pi one के लिए रेडियस क्या है, R one, that is R one cube, यही होता है pi R, four by three pi R cube, है ना। तो इसके लिए रेडियस आर वन था तो आर वन क्यूब प्लस दूसरे के लिए four by three pi R, इसका रेडियस कौन है, आर टू, तो आर टू का cube plus four by three pi R three का क्यूब, है ना। थर्ड के लिए रेडियस क्या है, थ्री है, equals to volume of resulting sphere क्या है, फोर बाई थ्री पाई, इसका रेडियस क्या लेट किया हमने, आर, और यही आर हमें फाइंड भी करना है। बहुत अच्छा, four by three pi, four by three pi सब में दिख रहा है, four by three pi common, हमारे पास क्या बचा, R one cube plus R two cube plus R three cube, है ना, यही ना बच्चा, equals to four by three pi R cube. Four by three से फोर बाई थ्री कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल। बहुत अच्छा, R one cube, R one का वैल्यू कितना है, दैट इज 6, और 6 का क्यूब कितना है, दैट इज 216 प्लस आर टू कितना है, दैट इज 8, आर टू एट है ना, आर टू एट है, और आर टू का, अ, क्यूब कितना होगा, यानी 8 का क्यूब कितना होगा, दैट इज 512 होगा ना। मल्टीप्लाई करके देख लोगे यही आएगा, आपको याद भी रखना चाहिए यार, 10 तक क्यूब तो आपको याद ही रखना चाहिए, है ना। रेडियस ऑफ थर्ड स्फीयर, अ, 100 है, यानी कि 10 का क्यूब हो जाएगा 1000 इक्वल्स टू आर क्यूब। तीनों को ऐड करेंगे, तीनों को ऐड करें, आइए चलिए ऐड करते हैं। ए वन, ओह कहाँ गया, 1 1 2 5 2 7 1 equals to R cube, equals to R cube, यानी हमारे पास आया R cube equals to one seven two eight, one seven two eight, बहुत अच्छा। वन सेवन एट टू एट किसका क्यूब होता है, तो 12 का क्यूब होता है, equals to R cube. On equating R equals to 12, समझ रहे हो, समझे भाई, समझे लोग, ओ बचुआ लोग समझे। On equating R equals to कितना होगा, 12 सेंटीमीटर, और यही हमारा आंसर है। बोलिए समझ आया, समझ आया ना। तो इस टाइप से हम लोग बहुत सिंपल वे में, बहुत ही सिंपल फॉर्म में इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले लोगे, लाइक यहाँ से देखो ऐसा स्क्रीनशॉट ले लोगे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much for watching this video.